हे गाइस, Bsc nursing का number one channel Study Medium आप सभी का स्वागत है। अगर आप Bsc nursing का तैयारी कर रहे हो तो ये सीरीज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें ऑल subject को कराया जा रहा है। और अगर आपको सभी वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है। और अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाहते हो तो हमारे ऐप के साथ जुड़ जाओ, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रखा है। वहाँ पे आपको Pdf और क्लासेस सभी मिल जाएंगे लाइव और रिकॉर्डेड के साथ। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
तो पहला क्वेश्चन है, श्वसन केंद्र जो कि निःश्वसन तथा निःश्वसन पर नियंत्रण रखते हैं वो कहाँ पे उपस्थित होते हैं? सुषुम्ना में, सेरिबेलम में, मेडुला ऑब्लांगेटा या फिर हाइपोथैलेमस में। सो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मेडुला ऑब्लांगेटा में ये उपस्थित होता है, जो श्वसन केंद्र के रूप में काम करती है और निःश्वसन और निःश्वसन दोनों पे कंट्रोल करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी रचना फुफ्फुस के विभाजित प्रतिक्रिया का अंतिम के भाग है जो गैसीय विनिमय का स्थान है? ऑप्शन ए ट्रैकियोल्स, ऑप्शन बी वायु कुपिकाएं, ऑप्शन सी श्वसनिकाएं एंड ऑप्शन डी वायु कोष्ठिकाएं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वायु कोष्ठिकाएं। ठीक है, वायु कोष्ठिकाएं जो होती है वो फुफ्फुस के विभाजित प्रतिक्रिया का अंतिम भाग है और जो गैसीय विनिमय का एक स्थान बनाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निश्चित तापक्रम जैसे 20 डिग्री सेल्सियस पर भीतर आने वाली O2 और निष्कासित होने वाले CO2 के अनुपात में O2 अधिक होता है। ऑप्शन ए मुख गुहिका एवं त्वचीय श्वसन में, ऑप्शन बी फुफ्फुसीय मुख गुहिका एवं त्वचीय श्वसन में, ऑप्शन सी त्वचीय श्वसन में, ऑप्शन डी फुफ्फुसीय श्वसन में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मुख गुहिका एवं त्वचीय श्वसन में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर का सारा हीमोग्लोबिन फेफड़ों से बाहर जाते समय ऑक्सीकृत हो जाता है तथा ऊतकों में पहुंचकर ये ऑक्सीजन छोड़ देता है, क्योंकि ऑप्शन ए ऑक्सी हीमोग्लोबिन का अपचयन हो जाता है, ऑप्शन बी फेफड़ों की तुलना में ऊतकों में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता अधिक तथा ऑक्सीजन की सांद्रता कम हो जाती है, ऑप्शन सी ऑक्सी हीमोग्लोबिन से ऊतक ऑक्सीजन का अवशोषण कर सकते हैं एंड ऑप्शन डी ऊतकों में ऑक्सीजन की सांद्रता अधिक व कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता कम हो जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फेफड़ों की तुलना में ऊतकों में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता अधिक होती है तथा ऑक्सीजन की सांद्रता कम हो जाती है। ऐसे सिचुएशन में रुधिर का सारा हीमोग्लोबिन फेफड़ों से बाहर जाते समय ऑक्सीकृत हो जाता है तथा ऊतकों में पहुंचकर ये ऑक्सीजन को छोड़ देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ग्राम डैश से अधिक ऊर्जा उत्पन्न हो सकती है, विटामिन, शुगर, प्रोटीन या फिर वसा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वसा। यहाँ पे जितने भी ऑप्शन है इसमें से अगर हम लोग वसा को लेते हैं, एक ग्राम फैट को लेते हैं, तो ये सबसे ज़्यादा एनर्जी देगा, ठीक है। विटामिन सबसे कम देगा, ठीक है, उसके बाद प्रोटीन देगा, शुगर देगा, तो फैट सबसे ज़्यादा एनर्जी देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस में डीएनए पाया जाता है? सेंट्रियोल्स, लाइसोसोम्स, माइटोकॉन्ड्रिया या फिर गोल्जी का है। तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर डीएनए पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया एक सेल ऑर्गेनेल्स है और इसके अंदर खुद का डीएनए होता है। उस डीएनए को क्या बोला जाता है? माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए। तो ये एक सेल ऑर्गेनेल्स है, लेकिन ये खुद एक प्रोकैरियोटिक सेल की तरह बिहेव करता है। ये खुद एक प्रोकैरियोटिक सेल की तरह है, ठीक है, इसीलिए इसको सेल के अंदर सेल भी बोला जाता है, क्योंकि यूकैरियोटिक के अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है वो खुद एक प्रोकैरियोटिक होता है। इसके अंदर डीएनए कंटेंट होता है, मतलब जेनेटिक मटेरियल्स होता है। डीएनए और कहाँ पाया जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया के अलावा न्यूक्लियस में, केंद्रक में पाया जाता है और प्लास्टिड में पाया जाता है, ठीक है, आ, हाँ, लवक में पाया जाता है, ठीक है, लवक में भी पाया जाता है डीएनए, केंद्रक में भी पाया जाता है और माइटोकॉन्ड्रिया में भी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, निम्न में से किस में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है? ईस्ट में, जीवाणु में, अमीबा में या फिर कवक में? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जीवाणु में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता, क्योंकि जीवाणु की जो कोशिका होती है वो प्रोकैरियोटिक होती है, प्रोकैरियोटिक। और प्रोकैरियोटिक सेल में क्या होता है, बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स नहीं पाए जाते, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाए जाते, लाइसोसोम्स नहीं पाए जाते हैं ना, तो बहुत सारे सेंट्रियोल नहीं पाए जाते हैं, तो ये सब नहीं पाए जाते। तो माइटोकॉन्ड्रिया सिर्फ यूकैरियोटिक में पाया जाएगा और जीवाणु प्रोकैरियोटिक है इसलिए नहीं पाया जाता। जीवाणु के अलावा और किस में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है? तो नील हरित शैवाल में, नील हरित शैवाल में भी नहीं पाया जाता, ठीक है। इंसानों में अगर बोला जाए तो माइटोकॉन्ड्रिया किस में नहीं पाया जाता है? तो आरबीसी में नहीं पाया जाता है, आरबीसी में भी माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रक झिल्ली किसमें नहीं पाई जाती? कवक में, वायरस में, अमीबा में या फिर जीवाणु में? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जीवाणु में। जीवाणु में केंद्रक झिल्ली नहीं पाई जाती, ठीक है। केंद्रक झिल्ली एक्चुअली किसमें नहीं पाई जाती है? प्रोकैरियोटिक में। प्रोकैरियोटिक सेल में केंद्रक झिल्ली नहीं पाई जाती। केंद्रक जो होती है वो पूरे की पूरी साइटोप्लाज्म में बिखरी हुई रहती है और इसके जेनेटिक मटेरियल्स भी बिखरा हुआ रहता है। तो प्रोकैरियोटिक में जीवाणु आएंगे इसलिए इसमें केंद्रक झिल्ली नहीं पाया जाएगा। और इसके अलावा ब्लू ग्रीन एल्गी, ठीक है, ब्लू ग्रीन एल्गी में भी केंद्रक झिल्ली नहीं पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे बड़ा कोशिकांग कौन सा है? गुणसूत्र, माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड या फिर गोल्जी काय? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी प्लास्टिड। ये सबसे बड़ा ऑर्गेनेल्स है, ठीक है, और ये पाया जाता है पादप में, पादप में पाया जाता है सबसे बड़ा cell organelles plastid. Okay, next question है, मानव आंत में पाया जाने वाला जीवाणु कौन सा है? कैरिनोबैक्टीरियम, एसरसिया कोलाई, वाइब्रियो कोलेरी या फिर बेसिलस एंथ्रेसिस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B Escherichia coli. Escherichia coli एक ऐसा जीवाणु है जो मानव शरीर के आंत में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, निम्न में से किसे यातायात प्रबंधक कहा जाता है? लाइसोसोम्स को, राइबोसोम्स को, गोल्जी काय को या फिर माइटोकॉन्ड्रिया को? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी गोल्जी काय को। गोल्जी काय क्या करते हैं, आ, कोई भी आ, सेल से अगर किसी वस्तु की अधिकांश मात्रा Available है और किसी दूसरे सेल में किसी वस्तु की ज़्यादा ज़रूरत है, तो जहाँ पे Available है वहाँ से उठा के जहाँ ज़रूरत है वहाँ तक पहुँचाने का काम ये करती है गोल्जी काय, ठीक है, और इसीलिए इसको यातायात प्रबंधक बोला जाता है। एग्जाम्पल के लिए जब आप दौड़ते हो तो आपके पैर के जो सेल्स है उसको सबसे ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। उस टाइम आपके ब्रेन, आपका हाथ और आपका लीवर, आपका किडनी, वहाँ पे जो सेल्स है वहाँ पे एनर्जी एक्स्ट्रा स्टोर है, वहाँ पे फंक्शन नहीं हो रहा है, इसलिए वहाँ पे जो एनर्जी स्टोर है तो वहाँ से एनर्जी को ला ला के पैर के सेलों तक देने का काम ये गोल्जी का कर रहा है, इसलिए इसको यातायात प्रबंधक बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, निम्न में से कौन सा पादप का उदाहरण है? बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ या फिर प्लाज्मोडियम? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है बैक्टीरिया। बैक्टीरिया को पादप के कैटेगरी में रखा गया, क्यों? क्योंकि बैक्टीरिया का खुद का सेल वाल होता है, ठीक है, बैक्टीरिया में सेल वाल पाया जाता है और सेल वाल किसका पाया जाता है? पादप में, तो इसलिए बैक्टीरिया को भी पादप के कैटेगरी में रखा गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूलों को रंग कौन प्रदान करता है? क्रोमोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट या फिर टोनोप्लास्ट? तो फूलों को रंग प्रदान करने का काम करता है क्रोमोप्लास्ट, ठीक है। देखो लवक जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है, तीन प्रकार के क्या क्या होते हैं? तो पहला लवक जो होगा वो क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट, दूसरा हो जाएगा क्रोमोप्लास्ट और तीसरा हो जाएगा ल्यूकोप्लास्ट। तो जो क्लोरोप्लास्ट होता है ये पौधे को हरा रंग प्रदान करता है, ठीक है। ये जो क्रोमोप्लास्ट होता है हरा रंग छोड़ के बाकी सभी रंग, हरा रंग छोड़ के बाकी सभी रंग ये प्रदान करता है। ल्यूकोप्लास्ट रंगहीन होता है, ये कोई रंग नहीं देता है, ठीक है। तो रंगहीन होता है तो इसका काम क्या है, इसमें भोजन स्टोर रहता है, ठीक है। फूड जो होता है वो स्टोर रहता है, और ये मेनली कहाँ पे पाया जाता है, जड़ में पाया जाता है, ठीक है। तो जड़ का कोई रंग होता नहीं होता है, तो जड़ में ये भोजन स्टोर रहता है। यहाँ पे रंग क्यों नहीं होता, क्योंकि ये सूर्य के प्रकाश के ऑपोजिट में होता है, मतलब यहाँ पे सूर्य का प्रकाश नहीं पड़ पाती, ये मिट्टी के अंदर होता है, इसलिए ये रंगहीन होता है, ठीक है। तो जितने भी कलर आप देखते हो वो क्रोमोप्लास्ट की वजह से ही होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन है आरएनए कितने प्रकार के होते हैं, एक दो तीन चार। तो correct answer is option C, तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। आरएनए जो होती है वो तीन प्रकार की होती है, क्या क्या होती है, एम आरएनए जिसको बोला जाता है मैसेंजर आरएनए, टी आरएनए जिसको बोला जाता है ट्रांसमिशन आरएनए, और आर आरएनए जिसको बोला जाता है राइबोसोमल आरएनए, ठीक है। ये संदेश वाहक का काम करता है, ये एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने का काम करता है, किसको, अमीनो अम्ल को, और ये ये प्रोटीन निर्माण में हेल्प करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से डीएनए अणु के क्षारक इकाइयों में एडेनिन और थाइमिन के बीच कितने हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं? एडेनिन और थाइमिन के बीच कितने हाइड्रोजन बॉन्ड होंगे, एक दो तीन चार। तो correct answer is option B दो, इन दोनों के बीच दो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से किस वर्ग के पौधों में फूल और बीज नहीं होते, क्रिप्टोगैम्स, ब्रायोफाइटा, थैलोफाइटा या फिर टेरिडोफाइटा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए क्रिप्टोगैम्स। क्रिप्टोगैम्स में फूल और बीज नहीं होते हैं, फेनरोगैम्स में होते हैं, ठीक है, फेनरोगैम्स में पाए जाते हैं। तो क्रिप्टोगैम्स जो होते हैं वो थैलस प्रकृति के होते हैं। इसमें जो शरीर होता है प्लांट का, उसमें आप ये आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हो कि किस कौन सा पत्ती है, कौन सा तना है, कौन सा जड़ है, ये पूरी तरह मतलब एक ही तरह से होती है क्रिप्टोगैम्स, ठीक है। जैसे कि सेवाल, सेवाल एक ही तरह होती है ऊपर से नीचे तक, तो इसमें फूल बीज कुछ नहीं बनते। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन से कवक और शैवाल से मिलकर क्या बनते हैं, लाइकेन, एसिटेबुलेरिया, फंगस या फिर नीलहरित शैवाल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है लाइकेन। लाइकेन जो होते हैं वो फंजाई और एल्गी का, फंजाई और एल्गी का सहजीविता दर्शाते हैं, ठीक है, इन दोनों का सहजीविता सिम्बायोसिस दर्शाते हैं। तो लाइकेन क्या होते हैं? जो कवक और शैवाल से मिलकर बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैक्टीरियोफेज क्या है? जीवाणु जो विषाणु को मार देता है, विषाणु जो जीवाणु को मार देता है, विषाणु जो कवक को मार देता है, या फिर कवक जो जीवाणु को मार देता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एक विषाणु है। बैक्टीरियोफेज एक वायरस है, ठीक है, जो जीवाणु को मार देता है। नाम इसका बैक्टीरियोफेज है, लेकिन है ये एक वायरस जो जीवाणु को मार देता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीटभक्षी पौधे कीड़े को क्यों मार डालते हैं? यूरिया के लिए, अमोनिया के लिए, नाइट्रोजन के लिए, ऑक्सीजन के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नाइट्रोजन के लिए। देखो, कीटभक्षी पौधे वैसे पौधे होते हैं जिनके जड़ों से क्या होते हैं, नाइट्रोजन की पूर्ति नहीं हो पाती है, तब वो अपने पौधों में जो फूल होते हैं वो कुछ इस तरह से आ, मतलब इस तरह से भूल भुलैया टाइप के फूल बनाते हैं, ताकि उसमें जब कोई कीट बैठते हैं तो वो फूल जो है सिकुड़ जाता है और वो कीट जो है ना अंदर फंस जाता है। फिर यहाँ पे एक एंजाइम सिक्रेट होता है, टॉक्सिक एंजाइम, मतलब पाचन एंजाइम, और वो उस कीड़े को पाचित कर देता है और उस कीड़े के शरीर में जो नाइट्रोजन है उसको ये एब्जॉर्ब कर लेता है। तो जो नाइट्रोजन जड़ से पूर्ति नहीं हो पाती वो कीड़ों को मार के ये पूर्ति कर लेता है, ठीक है, इसलिए इसको बोला जाता है कीट भक्षी पौधे, और ये नाइट्रोजन के लिए करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से, पौधों में सबसे ज्यादा रोग किसके माध्यम से होता है? जीवाणु, विषाणु, कवक या फिर कीड़ों के द्वारा। तो पौधों में सबसे ज्यादा रोग जो होता है वो कवक के द्वारा होता है, ठीक है, कवक से सबसे ज्यादा पौधों में रोग देखने को मिलता है। ओके।
वीडियो अगर पसंद है तो लाइक कीजिएगा, सभी के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा। और तैयारी को अच्छे से करना है तो हमारे ऐप के साथ जुड़ जाइए, वहाँ पे आपको पेड कोर्स मिल जाएंगे बहुत ही सस्ते में वो। और अगर Pdf डाउनलोड करना है तो वो भी आपको ऐप में ही मिलेगा, बहुत ही शानदार 8000 क्वेश्चंस का Pdf है, अगर वो भी पढ़ लेते हो तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और ये मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।